Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे देश दुनिया की तमाम सबसे बड़ी खबरें। तो सबसे पहली खबर निकल के आ रही है, नीति आयोग ने दिया है तीन बैंकों के निजीकरण का सुझाव। जानेंगे जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में कौन से वो तीन बैंक हैं जिसका अब निजीकरण होना शुरू हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है राजस्थान पॉलिटिकल से। जी हाँ दोस्तों, जयपुर से निकले गहलोत सरकार के छह मंत्री, पाँच विधायक लापता, नहीं पहुँचे जैसलमेर। जानेंगे इस खबर को विस्तार से आखिर क्या वजह है। जी हाँ दोस्तों, कैसे वो नहीं पहुँच पाए, जानेंगे तमाम चीजों को अगली खबर में देखेंगे। सुशांत सिंह केस में जी हाँ दोस्तों, एक बहुत ही बड़ा बदलाव आ चुका है, जो बहुत ही बड़ा मोड़ ले चुका है। नीतीश ने की सीबीआई जांच की मांग और उद्धव ठाकरे बोले घटिया राजनीति कर रहे हैं ये लोग। जानेंगे इस खबर को विस्तार से इस वीडियो के अंदर। साथ ही हम आपको बताएँगे बकरीद पर लॉकडाउन में छूट देने की मांग पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने क्यों किया इनकार। जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से इस वीडियो के अंदर। साथ ही आपको बताएँगे होटल खोलने का फैसला पलटे जाने पर बिफरी है आप, कहा केंद्र को दिल्ली वालों की पीड़ा देने में मजा आता है। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे तमाम चीजों को विस्तार से इस वीडियो के अंदर। और अंत में हम आपको बताएँगे स्पेशल ट्रेनों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, देश में क्या हालात है और कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनों को जो है एक बार फिर से शुरू किया जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जी हाँ दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर कोरोना अपडेट्स को लेकर। जी हाँ दोस्तों, देश में पिछले चौबीस घंटों में पचास हजार से ज्यादा मामले देखने को मिल चुके हैं और जिस तेजी से भारत में नए नए मामले देखने को मिल रहे हैं, उस तेजी से भारत बहुत ही जल्द जी हाँ दोस्तों ब्राजील को पीछे छोड़ते हुए पूरी दुनिया में दूसरे स्थान पर आ जाएगा। भारत में जहां कोरोना अपनी रफ्तार लगातार बढ़ाई जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, वो किसी भी प्रकार से कोरोना के संक्रमण के उपाय को लेकर जो है पूरी तरह से विफल नजर आती है। केंद्र सरकार की बात करें तो किसी भी प्रकार का जी हाँ दोस्तों ना पैकेज दिया जा रहा है, ना ही किसी बेरोजगार को रोजगार का साधन दिया जा रहा है। लगातार लॉकडाउन को बढ़ाया जा रहा है और इस बार फिर से एक बार इकतीस अगस्त तक के लिए कंटेनमेंट जोन में लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया। बात करें ताजा रिपोर्ट के अनुसार जी हाँ दोस्तों, भारत में आंकड़े सोलह लाख के करीब पहुंच चुके हैं और मरने वालों की संख्या करीब पच्चीस हजार पार हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जिस तेजी से भारत में कोरोना वायरस बढ़ रहा है उस हिसाब से ऐसा लग रहा है कि आने वाले कुछ ही दिनों में भारत पूरे विश्व में नंबर दो की पोजीशन पर आ जाएगा। तो चलते हैं हम अपनी अगली खबर की तरफ। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है, नीति आयोग ने दिया इन तीन बैंकों के निजीकरण का सुझाव। जानिए कौन से ये बैंक। जब से कोरोना वायरस आया है देश में, उसके बाद से ही भारत सरकार लगातार, यानी केंद्र सरकार की मोदी सरकार, जी हाँ दोस्तों, लगातार सरकारी कंपनियों को बेचने पर तुली हुई है, चाहे उनका निजीकरण कर दिया जाए, चाहे तो उनके सारे शेयर्स को बेच दिया जाए। इसी में एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, बीएसएनएल, एमटीएनएल एयरपोर्ट बिकने के बाद अब एक नई अपडेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, अब बैंकों को भी फिर से बेचा जा रहा है। बात करें, नीति आयोग ने सरकार को सुझाव दिया कि वो तीन पब्लिक सेक्टर के बैंकों को निजीकरण कर दे, यानी उन्हें पूरी तरह से बेच दिया जाए, यानी उनमें सरकारी खाता का कोई भी अंश ना रहे। बात करें इन सुझाव के, सभी ग्रामीण बैंकों के मर्जर का सुझाव दिया गया है। इसके साथ ही एनएफबीएससी को अधिक छूट देने की बात की गई। इस बात की खबर है कि सरकार नुकसान में चल रही इंडिया पोस्ट को ग्रामीण बैंकों के साथ विलय कर सकती है।
नीति आयोग ने सरकार को सुझाव दिया कि तीन पब्लिक सेक्टर बैंकों का निजीकरण कर दिया जाए, साथ ही ग्रामीण बैंकों का भी विलय किया जा सकता है। इसके बाद एक नया पब्लिक सेक्टर बैंक बनेगा जो नुकसान को मात दे सकेगा। भारत सरकार अपने आधे से अधिक पब्लिक सेक्टर बैंकों का निजीकरण करने की योजना बना रही है। योजना यह है कि इनकी संख्या घटाकर पांच पर ले जाया जाए। जी हाँ दोस्तों, जब इंदिरा गांधी की सरकार थी तो उन्होंने एक बहुत ही बड़ा फैसला लेते हुए सरकार के लिए जी हाँ दोस्तों चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, जिसके अंतर्गत सभी लोगों का पैसा सुरक्षित रह सके। लेकिन जिस प्रकार से आप सभी को पता है कि प्रकार निजीकरण यानी कि जो प्राइवेट बैंक होती क्या पैसा लेके भाग जाए या फिर कब घोटाला हो जाए, इसका कोई बात का प्रूफ नहीं है। और आपने अभी तक जितने भी मामले देखे हैं जी हाँ दोस्तों प्राइवेट बैंकों के, वो आपसे दूर नहीं है। लेकिन लगातार सरकार बैंकों को चलाने में असम असक्षम होने के बाद तुरंत उन बैंकों को निजीकरण करने का सुझाव देते थे। चाहे एयरपोर्ट को ले लिया जाए, चाहे रेलवे को ले लिया जाए, चाहे आप एमटीएनएल, बीएसएनएल, आप तमाम सरकारी कंपनियों को देखें, चाहे बीएफएल, जी हाँ दोस्तों इन तमाम चीजें सब कुछ मोदी सरकार ने बेच दिया या तो निजीकरण कर दिया है, यानी कि पूरी तरह से सरकार चलाने में असमर्थ हो रही है। चलते हैं हम अपनी अगली खबर की तरफ। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है राजस्थान से। जी हाँ दोस्तों, जयपुर से जैसलमेर शिफ्ट किए गए गहलोत खेमे के विधायक। शिफ्टिंग के दौरान गहलोत खेमे के 11 सदस्य लापता नहीं पहुंचे जैसलमेर। लापता होने वालों में छह मंत्री हैं और पांच विधायक। चर्चाओं का बाजार गर्म हो चुका है। जैसलमेर नहीं पहुंचने वालों की हुई पहचान परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास और चिकित्सा मंत्री जैसे बड़े नाम शामिल हैं। राजस्थान में जारी संकट लगातार जी हाँ दोस्तों नया मोड़ लेते जा रहा है। शुक्रवार को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने खेमे के विधायकों को जैसलमेर शिफ्ट किया था, लेकिन उसमें से 11 लोग गायब हो चुके हैं। सूत्रों के अनुसार जैसलमेर नहीं पहुंचने वालों में परिवहन मंत्री प्रताप सिंह के साथ चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा, खेल मंत्री चांदना, कृषि मंत्री लालचंद कटारिया, चिकित्सा मंत्री राज्य मंत्री सुशांत गर्ग, शकरतिया मंत्री उदयलाल अंजना, विधायक जगदीश जांगड़िया। तो दोस्तों अगर मैं आपको सभी नाम बताता हूं, जी हाँ दोस्तों ग्यारह लोग ऐसे हैं जो लापता हैं। आप समझ सकते हैं जब देश में कोरोना अपनी पूरी चरम पर है, लगातार दिन पे यानी चौबीस घंटों में पचास हजार नए नए मामले सामने आ रहे हैं, ऐसे में जी हाँ दोस्तों जनता के द्वारा चुनी गई सरकार को इस प्रकार गिराने की आशंका करना या इस प्रकार के सचिन पायलट के जो बेतुका बयान थे, यानी किसी भी समय, ये समय एक ऐसा समय है जिसे हम क्रिटिकल सिचुएशन कह सकते हैं, एक पैनिक सिचुएशन है जिसमें तमाम लोगों को मिलजुल कर काम करना चाहिए, ना कि सरकार को गिराने का काम करना चाहिए। सरकार की बात करें तो दोस्तों आप सभी को पता है कि राजस्थान के आठ करोड़ जनता ने सरकार को चुनकर जी हाँ दोस्तों सत्ता में लाया और अब सरकार सिर्फ अपने आप को बचाने में जुटी हुई है, ना कि कोरोना वायरस से लड़ने के लिए कोई नया उपाय सोच रही है। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही सुशांत सिंह केस को लेकर। जी हाँ दोस्तों, दिन प्रतिदिन नया केस जो है इसमें खुलासा होते ही जा रहा है। इसी बीच एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है। हम बात करें जी हाँ दोस्तों सुशांत सिंह केस को लेकर सीबीआई जांच के बारे में। सुशांत सिंह राजपूत के मौत के मामले में सीबीआई जांच की मांग पर भड़क गए उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे ने कहा कि मुंबई पुलिस मेहनत कर रही है और दोषियों को फांसी जरूर दी जाएगी। उन्होंने नीतीश कुमार के सीबीआई जांच की मांग पर कहा कि ये लोग घटिया राजनीति कर रहे हैं। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के आत्महत्या के मामले में जमकर राजनीति हो रही है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस मामले में सीबीआई जांच की मांग की है। इस बारे में एक इंटरव्यू के दौरान महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने इस बारे में सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इस तरह की घटिया राजनीति देश में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मुंबई पुलिस लगातार काम कर रही है और बहुत तेजी से एक से एक नए खुलासे करती आ रही है। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड में नेपोटिज्म की वजह से सुशांत सिंह राजपूत ने अपने घर में सुसाइड कर लिया था, जिसकी वजह से सोशल मीडिया के माध्यम से और या तो कई तरह से जी हाँ दोस्तों उनके फैंस और उनके जो चाहने वाले हैं तमाम जी हाँ दोस्तों कोशिशें कर रहे हैं कि सुशांत सिंह राजपूत के हत्या का जो है यानी आत्महत्या की जो असली कड़ी है उसे पता लगाया जाए और उसे सजा दी जाए। बात करें अगर सबसे ज्यादा अगर ट्रोल होने वाले शख्स में तो वो है सबसे ज्यादा सलमान खान, जिनकी वजह से सुशांत सिंह राजपूत को सात फिल्मों से बाहर कर दिया गया और सबसे बड़ी वजह मानी जा रही है सलमान खान के इस बिहेवियर की वजह से। जी हाँ दोस्तों, अगली जो है सबसे बड़ा नाम वो है करण जौहर। जी हाँ दोस्तों, जो हमेशा स्टार किड्स को ही चांस देते हैं, उनको अपने एक बयान में कहा था कि वो अपने मौसी के, फुआ के बच्चों को लॉन्च करें, ये उनकी खुद की राय है, ये उनका खुद का निजी फैसला है, ना कि इसमें किसी की वो राय लेना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड एक दो चार लोग मिलकर जो है चलाया जाता है, जिसकी वजह से बाहर से आने वाले बड़े कलाकार जो प्रतिभावान कलाकार हैं उन्हें मौका नहीं मिल पाता। और इसकी सबसे बड़ी वजह आप समझ सकते हैं कि देश में जी हाँ दोस्तों इतनी बड़ी फिल्म इंडस्ट्री होने के बावजूद भारत को एक भी ऑस्कर अवार्ड नहीं दिला पाए, क्योंकि इन्होंने पूरा एक खेमा बना लिया है कि अपने ही बच्चों को लॉन्च करेंगे, अपनी ही बेटियों को बताएंगे, अपने ही बेटों को जो है हीरो हीरोइन बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से भारत में इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे भी एक ऑस्कर अवार्ड नहीं पा पाए। अगली सबसे बड़ी खबर है नेपाल की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, नेपाल लगातार भारत के खिलाफ तीखी टिप्पणी कर रहा है, चाहे चाइना हो, लद्दाख बॉर्डर को लेकर लगातार विदेशी नीतियां भारत की फेल होती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, बात करें केंद्र सरकार की तो लगातार केंद्र सरकार किसी प्रकार की कोई टिप्पणी देना नहीं चाहते हैं। लगातार जी हाँ दोस्तों, नेपाल जो है भारतीयों पर कुछ ना कुछ नई टिप्पणियां करते आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, भारतीय सेना में गोरखाओं की भर्ती की परीक्षा करेगा नेपाल, कहा उन्नीस सौ सैंतालीस का समझौता निरर्थक हो गया। भारत से सीमा विवाद के बीच नेपाल अब भारतीय सेना में गोरखा सैनिकों की समीक्षा करने जा रहा है। नेपाल विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली ने कहा कि इस समझौते के कुछ प्रावधान संदिग्ध हैं, इसलिए उन्नीस सौ सैंतालीस का यह समझौता निरर्थक हो गया है। अठारह सौ पंद्रह से लेकर आज तक नेपाली गोरखाओं का भारतीय सेना के साथ अभूतपूर्व संबंध कई युद्धों में दिखा चुके हैं पराक्रम। भारत में सीमा विवाद के बीच नेपाल और भारतीय सेना में गोरखा सैनिकों की भर्ती के लिए परीक्षा लिया जाएगा। नेपाल विदेश मंत्री ने जो इस प्रकार का बयान दिया है। जी हाँ दोस्तों, नेपाल लगातार चीन का समर्थन करते हुए भारत पर तीखी प्रक्रियाएं करते जा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद मोदी सरकार है कि उसका जवाब तक नहीं दे पा रही। जी हाँ दोस्तों, एक छोटा सा देश भारत पर कितना प्रकार जी हाँ दोस्तों हमले कर चुका है, तीखे हमले कर चुका है, चाहे बॉर्डर पे फायरिंग हो, चाहे बांध का पानी छोड़ना हो, जिसकी वजह से भारत के कुछ राज्यों में जी हाँ दोस्तों भयंकर बाढ़ का सामना करना पड़ा। इन तमाम चीजों की वजह से उसके बावजूद भारत सरकार यानी कि मोदी सरकार किसी भी प्रकार का कोई एक्शन जो है नेपाल के खिलाफ नहीं ले रही है। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है, बकरीद पर लॉकडाउन में छूट देने की मांग से इलाहाबाद हाईकोर्ट ने किया इनकार। जी हां दोस्तों, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ईद उल अजहा यानी बकरीद पर कुर्बानी के दिन शनिवार होने और उस दिन यूपी में लॉकडाउन के चलते उसमें छूट देने की मांग को खारिज कर दिया। कोर्ट ने कहा कि शनिवार को लॉकडाउन में छूट की इजाजत नहीं दी जा सकती। इसे लेकर दाखिल जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए कोर्ट का कहना था कि कोविड नाइन्टीन की वजह से लगाए गए प्रतिबंध न तो मनमाने हैं और न ही अकारण है।
इसको लोक क्षेम और स्वास्थ्य के मद्देनजर लगाया गया है। संविधान में दिया गया धार्मिक स्वतंत्रता का मौलिक अधिकार निबार्ध नहीं है। राज्य को अधिकार है कि वह इस पर उचित प्रतिबंध लगा सकता है। पीस पार्टी के सदस्य और सर्जन डॉक्टर मोहम्मद अयूब की जनहित याचिका पर न्यायमूर्ति पंकज मित्तल और न्यायमूर्ति डॉक्टर वाई के श्रीवास्तव की पीठ ने सुनवाई की। याचिका का कहना था कि एक अगस्त को बकरीद है और कुर्बानी बकरीद का अहम हिस्सा है, मगर कोरोना महामारी के कारण राज्य में गाइडलाइंस जारी करके हर शनिवार और रविवार को लॉकडाउन का निर्णय लिया गया है। एक अगस्त को शनिवार है, इसलिए शनिवार को लॉकडाउन रहेगा और इसमें ढील नहीं दी जाएगी। तो चलते हैं अपने अगली खबर की तरफ। जी हां दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है रेल मंत्रालय की तरफ से। रेल मंत्रालय जी हां दोस्तों लगातार अपनी यात्राओं में सुविधा देने के लिए तत्पर है और इसी बीच जी हां दोस्तों स्पेशल ट्रेनों की संख्या हो चाहे लोकल ट्रेनों की संख्या हो, उसमें इजाफा करते हुए नजर आए। जी हां दोस्तों, अगर आपको भी जानना है विस्तार से कि आपके राज्य आपके शहर में कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही है तो आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना होगा आपका नाम और साथ ही आपको बताना होगा आपको कौन से रूट पर सफर करना है, ताकि हम आपको बता सके कि आपके रूट पर कौन कौन सी स्पेशल ट्रेनें हफ्ते में कितने दिन चलाई जा रही हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, लाल वाला बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।